ये तो आप जानते ही हैं कि एनर्जी ही सब कुछ है। एनर्जी यानी कि ऊर्जा। ऊर्जा की आवश्यकता है हमें हर कार्य को करने के लिए, और उस ऊर्जा को केंद्रित करना पड़ता है, एकत्रित करना पड़ता है, उसको कॉन्सेंट्रेट करना पड़ता है अगर हम जिंदगी में कुछ भी हासिल करना चाहें। और अगर वो ऊर्जा इधर उधर बिखर गई तो फिर मुश्किल हो जाएगा। एज अ टीचर मैं हमेशा अपने बच्चों को किसी भी तरह की ऐसी सिचुएशन में कभी भी जाते हुए देखना नहीं चाहता जहां पर वो एक डायलेमा की सिचुएशन में हो। और मैं एज अ टीचर एक टीचर को ही सपोर्ट करता हूं, क्योंकि टीचर और कॉरपोरेट्स, सो कॉल्ड कॉरपोरेट्स, उनमें फर्क है, बहुत बड़ा फर्क है। लेकिन कई बार बच्चे मन के सच्चे बच्चे वो गलती कर जाते हैं कि कॉरपोरेट और टीचर को एक ही एंटिटी समझ लिया करते हैं, जबकि दोनों में बहुत ज्यादा भिन्नता है। There are lots of differences बच्चों। तो चलिए कुछ डिफरेंसेस को देख लेते हैं जो कॉरपोरेट और टीचर में डिफरेंस बनाता है। सो कॉरपोरेट क्या है और Teachers तो भाई हम Teachers ही हैं। तो कॉरपोरेट में पहली बात जो समझने वाली है, ये बहुत प्रैक्टिकल होते हैं। आप कहेंगे प्रैक्टिकलिटी तो बहुत अच्छी चीज है भाई, सबको प्रैक्टिकल होना ही चाहिए, लेकिन ये कुछ ज्यादा ही प्रैक्टिकल होते हैं। यानी कि प्रैक्टिकल होते हैं हर आउटकम में कि कितना इनपुट हुआ और कितना आउटपुट आया। इनपुट आउटपुट में आप भी शामिल हैं, आप भी उसमें एक कंपोनेंट हैं, एक नंबर है, एक पार्ट है। तो they are too practical, corporates are too practical. Practical होना चाहिए जिंदगी में, मैं कहां मना कर रहा हूं कि प्रैक्टिकल नहीं होना चाहिए, लेकिन हम Teachers, हम प्रैक्टिकल तो हैं जितना जरूरी है, लेकिन साथ ही साथ वी आर टू इमोशनल। हमारे इमोशंस हमारे बच्चों के साथ जुड़े होते हैं। तो जब तक मी एज अ टीचर, मैं एक टीचर के तौर पर आपके साथ जुड़ा हूं, मेरे इमोशंस जुड़े हैं, ठीक है ना। खैर, मैं तो इस तरह का कोई ख्वाब कभी देखता ही नहीं, क्योंकि मुझे अपना कार्य पता है, वर्क पता है, और मैं उसी को कर रहा हूं। पिछले जितने वक्त से आप जानते हैं मैं वही कर रहा हूं, अपना कार्य ही कर रहा हूं। मुझे ज्यादा बच्चे मिलते हैं तो ज्यादा बच्चों की हेल्प करता हूं, और थोड़े बच्चे मिलते हैं तो थोड़ी हेल्प कर देता हूं, क्योंकि मैं अपने आप को एज अ टीचर एक इमोशनल एंटिटी के रूप में देखता हूं, whereas corporates are too practical. तो प्रैक्टिकलिटी के लिए नमस्कार, ठीक है। बाकी की बात आप समझते हैं। दूसरे पॉइंट पर आते हैं जो कि थोड़ा सा अटपटा लगेगा, बुरा लगेगा, लेकिन अगेन कॉरपोरेट कोई एक इंसान तो है नहीं। कॉरपोरेट तो कॉरपोरेट होता है, एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम जो बहुत ही प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल के साथ साथ वेरी सेल्फ सेंट्रिक। तो हो गई ना बात, एनर्जी जहां कॉन्जर्व होगी वहां पर तो फायदे आएंगे ही आएंगे। तो सेल्फ सेंट्रिक, अपने तरीके अपने बारे में सोचेंगे, बाकी किसी के बारे में नहीं सोचेंगे, वो चाहे बच्चे ही क्यों ना हो। बात आती है टीचर्स की, वी आर स्टूडेंट सेंट्रिक। कोई भी टीचर हो, मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कह रहा हूं, कोई भी टीचर हो हिंदुस्तान में, दे आर स्टूडेंट सेंट्रिक। आपको ये चीज भी पता है कि कोई टीचर, मान लीजिए कोई टीचर किसी तरह की गलती कर दे इनके झांसे में आकर के, लेकिन टीचर के केंद्र में बच्चा ही होता है। टीचर सोचता है कि मैं अपने बच्चों की हेल्प कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। भाई इंसान ही है, कभी भटक जाए कोई बड़ी बात नहीं, नाम के चक्कर में, पैसे के चक्कर में इंसान है, लेकिन वो दिल का वो कोना जो एक टीचर टी, टीचर को टीचर बनाता है, वो हमेशा स्टूडेंट सेंट्रिक ही रहेगा, ये बात आप मान के चलिए। साथ ही साथ corporates they look for revenue growth. इनके पास रेवेन्यू की ग्रोथ की इंपॉर्टेंस है। कितने हजार करोड़ की कंपनी बन गई, और बन गई तो घटनी नहीं चाहिए। अरे भाई मान लो इतनी बड़ी हो गई, थोड़ी छोटी भी हो गई कोई बात नहीं, फिर बड़ी हो जाएगी, फिर छोटी हो जाए, फिर बड़ी, ना छोटी नहीं होनी चाहिए। ग्रोथ तो यूं ही जानी चाहिए, जिसको कहते हैं ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। एक बात बताइए, आपकी तरक्की, आपकी प्रोग्रेस, आपकी पढ़ाई की प्रोग्रेस कभी होती है ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में कि सीधा यहां से यूं रॉकेट स्पीड में? नहीं होती है। लेकिन कॉर्पोरेट्स का एम यही है। हमारी और आपकी सबकी जो ग्रोथ का पैटर्न है वो एरिथमेटिक प्रोग्रेशन में है। एक एक सीढ़ी चढ़ोगे बच्चे, ये नहीं कि आज एक सीढ़ी, कल दो सीढ़ी, परसों चार सीढ़ी, फिर आठ सीढ़ी, नहीं। तो ये कॉर्पोरेट की निशानी है। हम as a teacher we look for student growth, हम बच्चे की ग्रोथ को देखते हैं, क्योंकि आपकी ग्रोथ के साथ हमारी ग्रोथ जुड़ी हुई है। आप अच्छा करेंगे तो हमें खुशी मिलेगी, आपकी तरक्की के साथ हमारी तरक्की जुड़ी हुई है। तो टीचर्स आर लाइक पेरेंट्स, अभिभावक की तरह होते हैं। ये तो बाजार है, कोई बड़ी बात नहीं है। इसलिए अपनी ऊर्जा को व्यर्थ ना करें किसी भी तरह के, ना तो आप अगेंस्ट जाएं ना उनके फेवर में बात करें, कोई दिक्कत नहीं। ये जो कम्युनिटी है ये बच्चों आपके साथ हमेशा है, कल भी थी, आज भी है और आगे भी रहेगी। मैं अपने उन कुछ फ्रेंड्स के बारे में तो कह ही रहा हूं, मैं सारे टीचर्स के बारे में कह रहा हूं। तो आप जानते ही हैं कि हमारे पास ऑप्शंस भी रहते हैं, माध्यम भी रहते हैं आप तक पहुंचने के लिए, तो हम आप तक पहुंचते ही रहेंगे, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। और हर वो टीचर जो सही मायने में टीचर है बच्चों तक पहुंचता ही रहेगा। इसलिए अपनी एनर्जी को व्यर्थ ना करें, जो समय बचा हुआ है उसको फोकस करें, कॉन्सेंट्रेट करें, सफलता आपकी अवश्य होगी। और आपको सफल बनाने के पीछे जो इमोशन, इमोशन किसका होता है? इमोशन टीचर का होता है। टीचर एक इमोशन है, बाकी सब इल्यूजन है। तो टीचर एक इमोशन है, बाकी सब इल्यूजन है। इस गलती में ना रहें, इस भुलावे में ना रहें, अपने इमोशन को अपने पास रखें, कंट्रोल वे में रखें।
और आपके इमोशन को Teachers समझते हैं, तो Teachers के साथ अपने इमोशंस को जोड़ें और तरक्की के रास्ते पर चल पड़ें। Bye bye.